रुमाश्कार दोस्तों स्टडी भारत यूट्यूब चैनल में मैं अमन बहरा आप सभी का हार्दिक अभिनांदन और स्वागत करता हूँ तो फ्रेंट्स आज हम करेंगे प्रतक्षवाद और प्रतक्षवादी दृष्टिकों यह अनुसदान योगता पार्ट नमबर 18 है इस इसका नाम होगा आइसीटी एप्रिकिशन आइसीटी इन सर्च का ठीक है यह दो लेक्शे रह गए थे तो इसको आज हम खतम कर लेंगे वीडियो को अन तक पूरा देखे वीडियो को लाइक और शेयर जुरू के जिए चैनल को सब्सक्राइब करें के बैल आ करें दबादी पेपर वान के स्टडी मेटेरियल पीडियेफ के रिगार्डिंग को या कोई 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 है तो आप नेक्स लाइट में इसकी इन्फरमिशन देख सकते हो तो आज हम करेंगे प्रत्यक्षवाद और प्रत्यक्षवादी द्रिश्टिकों यानकी पोस्ट विजम एन पोस्ट पोस्ट विश्टिक अप्रोच तो यह अनुस अधान योगेता का तो यह एक दो लेक्षवाद रह गए हैं तो आज इसको हम कवर कर लेंगे तो देखे हम चानने के कोशिश करते हैं प्रतक्षवाद क्या है प्रतक्षवादी दिर्ष्टिगुन क्या है देखे प्रतक्षवाद क्या है कि इसमें हम जो चीजे विज्ञानिक सिधान्तों पर यानिकी जो साइंटिफिक चीजों पर अधारित होती है उसे कहते हैं प्रतक तो परतक्षवाद है क्या जानते हैं परतक्षवाद एक दाशनेक सिद्धान्त है जिसमें कहा गया है कि कुछ निश्चित जो वाकई ही सच मुझ में है वो किस पर अधारित होगा वो अधारित होगा प्राकरति गटनाओं पर और उनके गुणों और समंधों मेंने कि दो चीज़े आपस में कैसे जुड़ी होई है उसमें क्या-क्या खासित है इस परकार कारण और तर के माधम से व्याक्या की गई समवेदी अनुभव से उसको हम अपने अनभव से जानकर ही प्रापत करते हैं। जैसे पहले जमाने में अधादा कि कोई चीजे हैं, फिलोसफ़ आपने देखे हूं कि कई हो चुके हैं, प्लैटो, अरेस्टोटल, अरुस्तू कई हो चुके हैं। उन्होंने अपने अन्भव के माध्यम से आपको सभी चीज़ समझाने ही कोशिश की गई है। पर जब साइंस का आविश्कार हुआ, विज्ञान का आविश्कार हुआ, कई नई चीज़े देखने को मिले, वहाँ पर उनकी कई फिलोस्पी है, वो गलत पाई गई। तो कहने क सिंपल ये मतलब है, अगर हम only अपने अन्भव से परापच जानकार के उपर जाएं, तो परतक्षवाद में हम वो चीज़ में धोका खा सकते हैं। तो इसलिए होगा क्या, हमें इसमें जो विज्ञान से परमानित है, जो साइंटिफिक चीज़े प्रूव हैं, उसको अग जो अगर हम मानके चलते हैं, तो हम सही निशकर्ष पर पहुंच पाएंगे, ठीक है, परतक्षवाद यावी मानता है कि भौतिक दुनिया की तरह, समाज भी समाने कानूनों के अनसार काम करता है, परतक्षवाद का मानना ये भी है, कि जैसे हमारी भौतिक दुनिया है, ठी वicket दूनिया उसकी तेरह समाज भी समाज क्या है जो हमारी सुसायटी है जिसमें हम रह रहे हैं तो समय कानुनों के अनसार ही काम होता है उससायटी को चलाने के लिए समाद कानुन होना बहुत जूरूरि है ठीज है एक समाज आपसे भी स्टार्टस हो हम कहते हैं समाज, समाज, समाज की इकाई क्या है एक व्यक्ति, एक व्यक्ति उसका परिवार, उसका गली मुला, उसका शहर, उसका राज्य, उसका देश, ये मिलके क्या बनाएगा, ये एक समाज बनाएगा, ठीक है, आतम रिक्षन और सहज ग्यान को खारिज कर दिया गया है क्योंकि तत्वी मिमानसा और धर्म शास्त्र समंदी रूपक है और धर्म शास्त्री दावो को भावना अनुभध द्वारा सत्यापित नहीं किया जा सकता है यहां पर यह बताया गया है कि अगर हम अपने आतम द्रिक्षन द्वारा और सहज ग्यान यानि कि हमारे अपने हम बुद्धी मता के ग्यान से दिमागी ग्यान से और आतम द्रिक्षन के द्वारा अगर हम किसी चीज़ का ग्यान प्रापत करते हैं तो वो लागू नहीं हो सकत क्योंकि उसके गलत होने के काफी आसार हो जाते हैं ठीक है फ्रेंस जैसे पहले जमाने में क्या होता था कि पहले बताते थे कि ये चीज़े बहुत जरूरी है ये ऐसे हैं ये वैसे हैं पर उसको scientifically proof करें है ना वो चीज़े वहाँ पर गलत पाई जाएंगी अगर आप मान के चलोगे किसी जीज़े बारे में ये चीज ऐसे बनी होगी तो वो चीज ऐसे नहीं बनती उस जीज़े को बनाने के लिए आपको कई तरह की चीज़े करने पड़ती जो साइंस में होती है ठीक है वो चीज़े गलत हो जाएंगी प्रदक्षवाद में वो चीज़े परमानित होगी जो विज्ञान पर अधारित होगी जो विज्ञान पर नहीं अधारित होगा वो प्रदक्षवाद में नहीं आ सकता प्रदक्षवाद दर्शन और कविता के बीच एक अधिक समानने प्राचीन जगडे का हिस्सा है विशेश रूप से प्लेटो द्वारा निर्धारित और बाद में विज्ञान और मानविकी के बीच जगडे के रूप में सुधार किया गया अब देखे प्रदक्षवाद दर्शन क्या है यहाँ पर क्या था जो प्लेटो ने अपने कुछ चीजे बताई थी कुछ चीजे निर्धारित की थी ठीक है तो बाद में जब विज्ञार ने प्लेटो द्वारा कही गई चीजों को प्रूफ करने कोशिच की उसकी कई चीजे गलत पाई गई ठीक है जैसे नियूटन का law of motion है ठीक है वो उसका कई नियम ऐसे थे जो प्लेटो ने बताये थे पर बाद में वो गलत साबित हुए ठीक ह वैसे भी होता क्या है कि अधूरी जानकरी वैसे ही बहुत खतरनाक होती है अगर आप किसी चीज़ के बारे में अधूरी जानकरी रखोगे तो आप हमेशा दोके में रहोगे वही चीज़ आपको scientifically proof हो तो आप उसको कर पाऊगे ठीक है परतक्षिवादियों के पास एक सरल समधाने यहां पर क्या है कि अगर आपको किसी चीज़ के बारे में बिल्कुल सटी ग्यान प्रापते तो उस चीज़ के बारे में आप में क्या है आप में confidence लेवल आ जाएगा ठीक है आप में confidence आएगा न उसमें अगर आप किसी चीज़ के बारे में शोर हो यह नहीं आपक होता था अधूरा ग्यान होता था ठीक है जब वो चुछ साइंटिपिक प्रूफ होने लग गई तो उसमें काफी सुधार किये गए लेकिन क्या कोई एक और व्यर्ट सेजर्शन की कलपना कर सकता है जिसे देखकर हम कह सकते हैं कि अगले कुछ भी नहीं करने के लिए सपस्ट की टेस्ट की चीजों को मान के चलते हैं तो हमें हमेशा धूके से रहेंगे हमें सपस्ट रूप से कुछ भी प्रापत नहीं होगा जो भी हमें ग्यान प्रापत होगा वो अधूरा होगा या तो गलत होगा तो इससे क्या होगा हमारी हर चीज में जो जिग्यासा है जो मारा इंट्रेस्ट है वो खटम हो जाएगा तो ये था परतक्षभात परतक्षभात में सिंपल सी बाद आ रखे इसमें हम वहीं चीजों को प्रापत करते हैं जो विज्ञान दोरा प्रमाणित होती है बिना विज्ञान के प्रमाणित चीज यहाँ पे प्रतक्षवाद में लागू नहीं होती हमारी सोच से हम कुछ भी यहाँ पे लिखें वो परमानित नहीं होगा सिर्फ ज्ञान द्वरा चीज़े परमानित यहाँ पे लागू होगी नेस्ट है प्रतक्षवादी दृष्टिगोन प्रतक्षवादी दिरिश्टी गर्ण में हम दो चीज़ों को मानके चलते हैं पहली बात तो है कि हम इसमें विज्ञान दरा प्रमानित चीज़ों को लेते हैं प्लस अपने आतम ग्यान अपने बुद्धी ग्यान को इसमें यानकी common sense को इसमें इस्तमाल कर लेते हैं इसमें ये कहा गया है कि साइंस हमेशा कभी भी इतना सटी ग्यान आपको नहीं दे सकती साइंस हर एक चीज़ को क्या है विज्ञान हर एक चीज़ को क्या है प्रमानित तो कर सकता है पर कुछ जगाओं पर उसे वो प्रमानित नहीं कर सकता जैसे देखे, science यہ见 चाहिता, Vigyad यहां कहता है कि भगवान नहीं है पर लोगों का मानना है, सबी का मानना है कि भगवान है तो यही चीज़ें इसमें कुछ चीजें हम अपनी common sense से करनी होती है कुछ चीजें science से करनी होती है हालांकि बीसवी श्टाबदी के मंद्ध से चीजیں विज्ञान के विचारों में बदल गई है संभधा सबसे महतًबरन हमारी स्तिती को पृत्क्षवाद से दूर किया गया है जिससे बाद में शक्रात्मक्ता कहा जाता है देखे, सबसे महत्रवन स्थिती क्या है, प्रतक्षवाद की हमें दूर कर दे गया क्यों दूर क्या गया, पहले प्रतक्षवाद में क्या पहलद था कि हम अपने अनभव से चीज़ों को बताते थे पर उसमें Science विग्यार आ गया तो हम इसमें दूर होये क्यों दुर हुए क्योंकि ताकी चिड़ों को साकरात्मक दूर पर बताया जाए देखे प्रतक्षवादी दिरिश्टिकों मानता है कि विग्यानिकों के सोचने और काम करने के तरीके और हमारे रोजमर्ण की जीवन में हमारे सोचने की तरीके अलग-लग नहीं है यहां बहते हैं कि अगर जो विग्यानिक जो शूचते हैं, जो काम करते हैं हम भी अपनी जिंदेगी में, अपनी रोजमर्ण Gemária की जिन में कुछ ना कुछ काम करते हैं, सोचते हैं, उन तरीकों में बेल्कुल फरक नहीं है एक आम इंसान भी वैसे ही सूचेगा, एक साइंटिस भी वैसे ही सूचेगा विग्यानिक तर्क और समाने ग्यान, तर्क अनिवारे रूप से एक ही प्रिक्रिया है जब आप किसी जी के बारे में सोचोगे आप उस चीज़ को जानने कोशिश करोगे वेग्यानिक चीज़ को सोचेगा वो भी जानने कोशिश करेगा तो दोनों का परसेस, दोनों की परिगरिया सेम ही होती है, सोचने का तरीका कभी भी अलग नहीं होता, ठीक है, दोंडे की बीच की सभी अवलोकन उस पस्थ हैं और इसमें तुर्टी है, और, यह सभी सिधान पन्रिक्षन योगिये हैं, अब देखे, काया है कि, पर्दक्षवादL दरिस्थरिकोन यह मानता है कि, जो सभी अवलोकन जो हैं, वो us first है इसे टेस्ट करने के लिए इसमें कुछ error ना हो कुछ गलतियां ना हो इसे टेस्ट करने के लिए क्या है हमें पुनन रिक्षन करना होगा इनकी जो चीजे जिसमें लगता है कि गलती पाई जाती है इसे टेस्ट करने की कोशिच की जाए जहां प्रतक्षवादी का माना था कि विज्ञान का लक्षे सत्यक उजागर करना था वही बाद के सक्रात्मक वादियों का माना है कि विज्ञान का लक्षे वास्विक्ता के बारे में सही तरीके से लक्षे प्रापत करना है भला ही हम उस लक्षे को प्रापत नहीं कर सकते। चाहे माथ्वास्थी विताव के बारे में हरी चीज़ को प्रापत नहीं कर सकते हैं. वह रही सचख के बारे में जान सकते हैं. अब देखे, जो अन्य सुधान है, जो शोधे हैं, जो सच है, उसमें एक चीज़ कॉमन होती है कि हमें । सच्थे को ढूनना होता है. तो उसमें परतक्षवादी द्रिश्टिकोन काम में आता है रिसर्च का क्या अमल लब है अनस्दान का क्या अमल लब है कि हमें किसी चीज के बारे में सत्ते को जानना जिसमें परतक्षवादी द्रिश्टिकोन यह जानने को श्री करता है कि हमें वो चीज कैसे जाननी है किस प्रकार जाननी है तो प्रतक्षवादी में हम विज्ञान दोला प्रमानी चीजों को scientific proof चीजों को देखेंगे तो प्रतक्षवादी दृष्टी कौन में हम विज्ञान के साथ सथ अपनी common sense का इस्तमाल भी करेंगे ठीक है पतक्षवादी रिष्टिकोर्ण यही मानते है कि साइंस में इसस आई नहीं रहती इसमें हमें अपनी कॉमन सेंस का भी इस्तेमाल करना है तो यह था आज का लेक्षर अगर वीडियो चले लगा तो लाइक और शेयर करना मत बोलिए मेरे तक लिए वीडियो में तब तक लिए धन्यवाद थैंक्यू जाए हिंद